राजधानी दिल्ली के जाफराबाद में सोमवार को हुए हिंसक दंगे में बुराड़ी के रहने वाले Head Constable रतनलाल शहीद हुए, जिनके पार्थिव शरीर को मंगलवार को जीटीबी हॉस्पिटल में पोस्टमार्टम के बाद Delhi के किंग्सवे कैंप स्थित पुलिस लाइन में ले जाया गया, जहां उन्हें Guard of Honour दिया गया और Guard of Honour की प्रक्रिया पूरी होने के बाद पुलिस के आला अधिकारी और एलजी ने भावभीनी श्रद्धांजलि भी दी। Guard of Honour के दौरान पुलिस लाइन में पुलिस के तमाम आला अधिकारी मौजूद रहे और साथ साथ Delhi के एलजी भी कैंप में मौजूद रहे, जहां उन्होंने पार्थिव शरीर को श्रद्धांजलि दी। यहां से शहीद के पार्थिव शरीर को बुराड़ी स्थित आवास ले जाया गया और यहां परिवार और आसपास के लोग श्रद्धांजलि देंगे। उसके बाद शव को अंतिम संस्कार के लिए रतनलाल के पैतृक गांव सीकर ले जाया जाएगा। किंग्सवे कैंप स्थित पुलिस लाइन में Guard of Honour के दौरान सभी की आंखें नम थी और हर किसी के जुबान पर बस एक ही सवाल था कि आखिरकार शहीद रतनलाल का क्या कसूर था। वह तो अपनी नौकरी कर रहे थे, लेकिन उनका परिवार उनके पीछे गमगीन छूट गया है। universal News के लिए Delhi से अपने सहयोगी फिरोज हसन के साथ अजीत कुमार की रिपोर्ट। नए तेवर के साथ, नए क्लेवर के साथ, नई धार के साथ, खबरों की रफ्तार के साथ universal News अब बनने जा रहा है HAMWATAN TV. तो देखते रहिए, जल्द आ रहा है।